सच की आईना DD Real Media पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वक्त मैं हूं ग्राम पंचायत इंजानी में। इंजानी में ये देख रहे हैं कि जिधर नजरें जा रही है सब आ, कांग्रेस का गमछा लेकर के आज नए सदस्य के तौर पर इनका स्वागत किया गया है। और यहाँ पर अतिथि के तौर पर हरिहर प्रसाद यादव जी हैं, राजकुमार गुप्ता जी हैं, कछिया से पूर्वी क्षेत्र के लीडर ये कहे जाते हैं, वाड्रफ नगर के लीडर हरिहर यादव जी रहे हैं, इधर जेपी पटेल जी भी हैं, इधर बजरंग गुप्ता जी भी हैं। बहुत हस्ती हैं कांग्रेस के, काफ़ी वर्षों से इन्होंने कांग्रेस में अपनी सेवा दी है, मतलब एक सदस्य के रूप में इन्होंने काम किया है। मुख्य बात यह है कि इंजानी में आज बहुत लोगों ने ये जो अरुण पटेल जी हैं इनके नेतृत्व में जो पटेल समाज है, खासतौर पर जो मुझे प्रदीप पटेल और अरुण पटेल जी इनके नेतृत्व में इंजानी में खासतौर पर यह बात बताई गई है कि जो पटेल समाज से ही है, कुर्मी समाज से है हमारे छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी, और उसी समाज से आते हैं, तो जाहिर तौर पर यह बात रखी गई है कि इनके समाज के लोग हैं तो इनके समाज के लोग उनसे कितना कनेक्ट कर पा रहे हैं इंजानी के लोग, चूँकि इंजानी में जो पटेल समाज है वो काफ़ी संख्या में निवासरत हैं, यहीं रहते हैं। तो आइए इस चीज़ को समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर पटेल समाज कितने आ, आ, मतलब अंदर से वो आ चुके हैं, कितने कैसे welcome किए हैं कांग्रेस पार्टी को और इसका क्या आ, मकसद है। तो अरुण जी से ही शुरुआत करते हैं। अरुण जी, बहुत स्वागत है हमारे चैनल पर। आ, आज जैसे कि हमें पता चला कि आपके नेतृत्व में पटेल समाज कितनी संख्या में, पहले तो ये बताइए कितनी संख्या में आज कांग्रेस ज्वाइन करें किए हैं?
मेरे से और प्रदीप भैया से प्रभावित होकर ग्रामीण जानी के लगभग 50 परसेंट कुनबी समाज के लोग,
मतलब पूरा आधा आप कुर्मी समाज है, सब सब पहले बीजेपी वाले थे क्या?
हाँ बिल्कुल बीजेपी वाले थे, लेकिन हम लोग प्यार से मोहब्बत से, जैसे राहुल जी बोलते हैं कि प्यार मोहब्बत से लोगों को जोड़ो, जहाँ लोग नफरत की दुकान छाने रहते हैं वहाँ प्यार का ये हम लोग ये इजहार करके।
मोहब्बत मोहब्बत बांटने की बात करते हैं, नफरत बीजेपी पर आरोप ये राहुल जी लगाते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ, इतने बहुतायत संख्या में 50 परसेंट की संख्या में बीजेपी छोड़ करके कांग्रेस आने की रीजन क्या है, वजह क्या है?
वजह यह है कि प्रत्याशी हम लोगों का बिल्कुल ठीक नहीं है, ना उनको बोलने का सहूर है। और और, और दूसरा बात यह है कि हमारे भूपेश बघेल जी धान का रेट बत्तीस दे रहे हैं, कर्ज माफ़ी, और सबसे बड़ा
आपसे वो हमारा छूटा नहीं है, मतलब अभी भी आप हमारे बोल रहे हैं, हमारे प्रत्याशी, अभी भी आपके जुबान में प्रत्याशी कायम है लगता है।
नहीं, हमारे प्रत्याशी नहीं, मतलब पहले बीजेपी भाजपा के प्रत्याशी, और प्रत्याशी हमारे आज राजकुमारी जी हैं। तो सबसे बड़ा बात यह है कि केजी टू से केजी वन से लेके आपका पीजी डॉक्टर डॉक्टरेट, चाहे वो पीएससी हो, इंजीनियर हो, सब फ्री और पूरे स्कूल को आत्मानंद ये कर रहे हैं। आज कुनबी समाज के लोग आधे लोग,
लेकिन भ्रमित मत करिए डॉक्टरी, क्योंकि बहुत सारे युवा दोस्त हमारे चैनल को देखते हैं। ये जो डॉक्टरी की पढ़ाई है ना, इसका उल्लेख उसमें घोषणा पत्र में किया नहीं गया है, क्योंकि हाँ पीजी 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 अलग है, पोस्ट ग्रेजुएट अलग बात।
नहीं पीजी देखिए ग्यारहवीं ये बारहवीं सुनिए, पीजी का मतलब ये होता है बारहवीं के बाद लोग अगर कॉलेज कर रहे हैं तो उसको बीए मान लेते, तो पीजी तो बहुत हो गया, एमडी तक पहुंच जाएगा अगर पीजी जोड़ेंगे तो।
पूछना चाहता हूँ आपका व्यक्तिगत रूप से आपका नहीं नहीं नहीं, वो उल्लेख नहीं किया गया है अरुण जी। मैं पूछना चाहता हूँ आप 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 ये बताइए, आप ये बताइए आपका क्यों छोड़ना हुआ है और आपने आरोप लगाया है कि वो अच्छी नहीं है, क्या अच्छी?
नहीं उल्लेख नहीं है, लेकिन मैं कांग्रेस पार्टी से प्रभावित और इतना गरीबों को, किसानों को आगे बढ़ाने का काम कांग्रेस की सरकार कर रही है, भूपेश बघेल जी कर रहे हैं और हमारे टीएस बाबा कर रहे हैं, तो हम लोग प्रभावित इस बात से हुए कि क्या बोलते हैं, बताइए आज तक किसानों को कोई सोचने वाला नहीं है। भाजपा के राज में बीस इक्कीस में समेट जा रहे थे और तीन तीन साल का बोनस भी उसमें पेल दिए वो लोग, कि का तीन साल का बोनस नहीं दिए। ये हाँ यही।
यही यही सब यही सब कारण है जिसकी वजह से। राजकुमार गुप्ता जी हैं, कछिया निवासी हैं, पूर्वी क्षेत्र के बहुत पुराने, बहुत वरिष्ठ कार्यकर्ता, बहुत वरिष्ठ नेता कह सकते हैं। आज आप लोग, जैसे कि अरुण जी ने कहा कि हरिहर प्रसाद यादव जी आपके नेतृत्व, आपके आदेशानुसार ये सब कार्यक्रम हुआ है। पचास प्रतिशत कहा जा रहा है कि पटेल समाज आज ज्वाइन किए हैं कांग्रेस पार्टी में, क्या बोलेंगे?
जैसा बता रहे हैं अरुण जी कि, कि कांग्रेस के नीतियों से, कांग्रेस के घोषणा पत्र से और कांग्रेस के व्यवहार से खुश होकर के, और पटेल समाज जो है इनका भी मुख्यमंत्री इनका जात है तो उनसे भी प्रभावित हुए। हम लोग बोले भाई अभी हम लोग जात आया है, हरिहर बोले कि अभी मुलायम चाहे तो हम छोड़ देंगे, जात को सब करता है। तो प्रभावित होके किए, आधे से अधिक आए यहाँ। एक बार टी एस बाबा जब अभी घोषणा किए थे वहाँ कांग्रेस जीती थी, यहाँ से सुनिए कांग्रेस जीती थी, इसके पहले कांग्रेस जीती ही नहीं है यहाँ से।
गुप्ता जी,
लेकिन ये इन्हें आश्वासन दिया है अगर पटेल लोग सब आ गए हैं तो सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट वोट कांग्रेस में जाएगा।
गुप्ता जी, राहुल गांधी जी का ही स्टेटमेंट हम सुनते हैं कि कांग्रेस पार्टी ऐसी नहीं है जो जाति धर्म की राजनीति करती है। यहाँ जैसा आप बोल रहे हैं पर्टिकुलर समाज को लेकर के, तो फिर तो ये तो जातिगत जातिगत की राजनीति हो गई।
सुनिए, नहीं नहीं, हम इनका प्रभावित है। दूसरा क्या है, अभी जो घोषणा हुआ है ना, इसमें किसी जाति का है विशेष का बोलिए आप, एकदम फ्री है किसी के लिए
नहीं नहीं, वो ठीक है, लेकिन अगर पर्टिकुलर कार्यकर्ता को आप वो समेटने की बात कर रहे हैं और हवाला ये दे रहे हैं कि सीएम साहब,
नहीं नहीं। और दूसरा है, चलिए दूसरा ये है कि ये जो घोषणा पत्र हुआ और घोषणा पत्र से पूरे किसान प्रभावित हो गए इधर क्षेत्र के, चाहे कोई कास्ट के हों। और घोषणा पत्र में कहीं भी उल्लेख नहीं है किसी के पर, किसी समाज के लिए अकेला है, सभी के लिए है। और घोषणा पत्र में भाई हम भी जब गांव में जाते हैं तो बोलते हैं भाई कांग्रेस जिताओगे तब ना ये सब कर्जा वर्जा माफी होगा, क्योंकि मेरा भी दो तीन लाख है।
कर्जा सभी थोड़ी लिए हैं गुप्ता जी, नहीं सभी नहीं लिए हैं, नाइन्टी परसेंट भी नहीं कह सकते।
सब लगभग सुनिए, सभी ने नाइन्टी परसेंट लिए हैं लगभग।
आज भी गांव में जाता हूं, बोलते हैं हम गोदी खोदने वाले कर्जा कहां से लेंगे, उनको क्या लाभ मिलेगा फिर?
नहीं, उनको कैसे नहीं, अभी जो बत्तीस रुपये धान होगा किसको लाभ मिलेगा? धान तो तेंदू पत्ता में किसको लाभ मिलेगा?
चलिए आगे बढ़ते हैं। हरिहर प्रसाद यादव जी कांग्रेस उपाध्यक्ष, जिला उपाध्यक्ष हैं, आइए इनसे बात करते हैं। दो बातें आपसे पूछूंगा, घोषणा पत्र भी पूछूंगा, और ये क्या राज, जातिगत की राजनीति नहीं है? ये आप लोग ऐसा करके एक पर्टिकुलर जाति को कन्वर्ट कर रहे हैं, हवाला ये दे करके कि सीएम साहब भी आपकी जाति से हैं।
नहीं नहीं, हम लोग सीएम साहब के गुण की बखान करके कि आपके समाज के जो है मुख्यमंत्री हैं और इतने अच्छे मुख्यमंत्री हैं, इतना अच्छा काम कर रहे हैं, उनके कार्यों से प्रभावित होकर इन लोगों ने ज्वाइन किया है। ऐसा नहीं कि कोई जातिवाद, क्योंकि पिछले बार भी तो वही मुख्यमंत्री थे, पिछले बार भी वही मुख्यमंत्री थे, उसके पहले इन लोगों ने ज्वाइन नहीं किया। जब से ये घोषणा पत्र आया ना, तो घोषणा पत्र और पिछला कार्य जो इनका रहा, क्योंकि पिछले घोषणा को इन्होंने पूरा किया और अभी भी जो घोषणा पत्र दिया है इन्होंने, उस घोषणा पत्र को इसी आशा के साथ कि ये पूरा होगा। इन्हीं बातों पर प्रसन्न होके सारे के सारे समाज के लोग इकट्ठा होके इनकी आत्म अपना, अपना सोच है इनका। हम लोगों ने नहीं कहा कि आप कुर्मी जाति का मुख्यमंत्री है तो आप आइए। इनके अंदर आत्मसम्मान जगा, अपने आप में इन लोगों का मनोबल जगा कि नहीं नहीं हम लोग भूल कर रहे हैं, हमको ऐसे किसान का जो पुत्र है उसका साथ देना चाहिए, क्योंकि हम भी किसान हैं।
यादव जी, मैं पूछना चाहता हूं, दरअसल ये घोषणा पत्र की बातें होती हैं, घोषणा पत्र में आप कहते हैं कर्जा माफ़ी को खूब ऊपर ले जाते हैं कि कर्जा माफ़ हमने किया भी और अब करना भी चाहते हैं। आप एक बताइए कि कर्जा माफ़ी शत प्रतिशत लोगों ने तो लिया नहीं है, बहुत कम प्रतिशत लोगों ने लिया है। वो भी जैसे कि अभी मैं चुनावी माहौल पर जाता हूँ, लोगों से फीडबैक लेता हूँ, मैंने कहा भी गुप्ता जी से कि जो मजदूरी करने वाले लोग हैं, जो बहुत छोटे स्तर के लोग हैं, वो कर्जा के लिए डरते, आज भी बहुत डरते हैं, बहुत कम, बल्कि कहा जाए कि मध्यम वर्ग, थोड़े से ऊंचे वर्ग होते हैं ना, वो कर्जा की तरफ जाते हैं, उसको आगे बढ़ा। ऐसे में आप कैसे बोल सकते हैं कि शत प्रतिशत लोगों को लाभ मिला?
नहीं देखिए, सबसे बड़ी बात यह है कि हमने किसानों को आगे बढ़ाने के लिए उनके ऊपर जो लदा हुआ कर्ज था उसको हमने माफ़ किया। चूँकि किस कृषि प्रधान देश है ये, और हमारा वैसे भी छत्तीसगढ़ धान का कटोरा कहा जाता है, पूरा कृषि पर आधारित है। इसलिए आप ये मत समझिए कि शत प्रतिशत, शत प्रतिशत नहीं, जो किसान कर्जा लिया है या इसी से प्रभावित होकर हो सकता है कि जो इस साल नहीं लिए हो अगले साल लेंगे, क्योंकि उनमें भी ये सोच आएगा कि हमारा जो कांग्रेस की सरकार है ये कर्जा माफ़ करता है। और किसानों को उन्नति
इसका मतलब इसका मतलब आप कर, कर्जवार बना रहे हैं कि कर्जा माफी कांग्रेस की सरकार, कांग्रेस सरकार आती है, कर्जा माफ होती है, इसलिए कर्जा लो, और जो नहीं चाहता है वो माफ की वजह से लेता रहे और अपना डूबा रहे कर्ज, कर्ज, कर्ज का ही ये बेस बनाए अपने जीवन को जीने के लिए?
हम कर्जवार नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। इनको हम प्रमोट कर रहे हैं। जितना पैसा इनको कर्जा में देना होता उतना पैसा बचा इनको, इनका पैसा बचा। मान लीजिए किसी ने पचास हजार कर लिया, किसी ने एक लाख कर्ज लिया, वो पैसा इनको बचा, उस पैसे से दूसरा काम करेंगे, अपना घर बनाएंगे, कोई मोटरसाइकिल लेगा, कोई ट्रैक्टर खरीदेगा, विकास करेगा। उस पैसा जो बचत होगा उससे विकास करेगा। निश्चित तौर से हर वर्ग के लिए काम किया है मुख्यमंत्री।
ये यादव जी, आप एक बहुत वरिष्ठ वकील भी हैं, आप बेहतर समझते हैं, चीज़ों को पढ़ते हैं, मैं देखा भी हूँ आपको, निजी तौर पर भी मैं जानता हूँ। आप मुझे बताइए ना, ये जो चाहे पार्टी कोई भी हो, मैं बीजेपी की बात करें या कांग्रेस की बात करें, आम आदमी पार्टी की बात करें, मैंने अभी पूछा भी था कि आम आदमी पार्टी केजरीवाल के तर्ज पर ही छत्तीसगढ़ में होना शुरू हो गया क्या, फिर फ्री की चीज़ें बांटो और प्रदेश में सत्ता चलाओ, सरकार चलाओ, तो क्या ये सही है? क्या ये फ्री की चीज़ें दे दे करके, कर्जा माफ करके, क्या वास्तव में जमीन पर उसका असर दिखेगा? क्या जो गरीब तबका है वो ऊपर उठ पाएगा क्या इससे?
निश्चित तौर से गरीब तबका ऊपर उठेगा, निश्चित तौर से उठेगा। हमारी जो योजना है हर क्षेत्र के लोगों को लेके, जैसे अभी भाई साहब ने आपको बताया कि तेंदू पत्ता हमने छः हज़ार रुपये मानिक बोरा के हिसाब से उसको कर दिया, तो जो एकदम से गरीब है वही तेंदू पत्ता तोड़ता है, ये भी निश्चित तौर से आपको मालूम होना चाहिए, उनका हुआ। और जो भूमिहीन मजदूर है उनको हम दस हज़ार रुपये दे रहे हैं। माताओं बहनों के लिए हमने पंद्रह हज़ार रुपया की घोषणा कर दिया कि माताएँ बहनें भी प्रसन्न रहें, उनका भी जो पहले पैसा पैसा जो बचाते थे अपने थैला में, जैसे कोई पुरुष कमाता है तो उसकी निश्चित तौर से दो चार रुपया दस रुपया चोरी करके माताएं बहनें अपने घर में रखती हैं, आवश्यकता पड़ने पर आदमी उनसे पैसा लेता है।
मैं इस, इस पर वो हमने देखा था जब नोटबंदी हुआ था तो सारी चीजें सामने आई थी।
जी
मैं पूछना चाहता हूं, जैसे आपने कहा कि बहुत सारी योजनाएं हैं जिसका लाभ मिलेगा निचले तबके के लोगों को, बहुत जो जमीन से जुड़े हुए लोग हैं उनको फायदा होगा। मैं जानना चाहता हूं कि वास्तव में फायदा होगा, मतलब कर्जा माफ कर देना, फ्री की चीजें दे देना, क्या प्रदेश इससे बढ़ेगा? इसका कोई माइनस पॉइंट नहीं है?
नहीं, देखिए इससे कोई माइनस नहीं होगा। इसमें हम लोगों ने, हमारे सरकार ने योजना बना के कि हम पैसा कहाँ से अर्जित करेंगे, ये स्कीम बनाया है उन्होंने। इससे प्रदेश का विकास रुकेगा नहीं, निश्चित तौर से प्रदेश का विकास रुकेगा नहीं। इसमें पैसा कहाँ से लाएंगे, ये स्कीम बना के, क्योंकि बड़े लोग हैं, ये व्यवस्था बना के रखे हैं।
मुझे तो याद है जब 2018 का घोषणा पत्र आया था, इतना बेहतरीन घोषणा पत्र लग रहा था कि सारे वर्ग कहीं ना कहीं कांग्रेस के घोषणा पत्र से प्रभावित हुए थे। वहां पे राहुल जी ने बोला था टीएस महाराज साहब को कि आप बताएं कि ये पैसे आएंगे कहां से। जब पैसे आने की व्यवस्था थी तो इतने कर्जे क्यों फिर प्रदेश सरकार?
अरे तो कर्ज तो देखिए स्वाभाविक क्रिया है कि जब हमको स्टेट चलाना है, हमको राज्य चलाना है तो हम कर्ज लेंगे और आमदनी जैसे ही आएगा हम कर्ज चुकाएंगे भी। निश्चित तौर से ऐसा कोई नहीं है कि हम हमारा प्रदेश बहुत कर्ज में लद रहा है, ऐसी कोई बहुत विशेष नहीं है। कर्ज देखिए स्वाभाविक क्रिया है लेना हमको। आप ये सोचे होंगे इतना हम सब्सिडी देने के बाद भी आपने देखा होगा कि हम आत्मानंद स्कूल खोल रहे हैं, हर जगह बाउंड्री बनवा रहे हैं, हर जगह पुलिया दे रहे हैं, विकास का रुका कहाँ?
हमने पिछले बार कर्ज माफ किया, हमने कई क्षेत्रों में छूट दिया, उसके बाद भी
सरगुजा, सरगुजा ये तो आप भी जानेंगे, सरगुजा अंचल सड़कों से बहुत परेशान परेशानी झेला है, ये आप सब जानते भी हैं। मैं आगे बढ़ता हूँ यादव जी, मैं पूछना ये चाहता हूँ, जैसे कि आपने कहा कि भाई हमने बहुत सारी योजनाएं लाई और ये सब लाभ हुआ, मैं पूछना ये चाहता हूँ मुख्य रूप से कि दिवाली के दिन भूपेश बघेल जी को आकर के घोषणा पत्र जारी करने के बाद ये कहना पड़ा कि बीजेपी का घोषणा पत्र पलड़ा भारी हो रहा है, क्योंकि महिलाओं के खाते में एक हज़ार देना, साल में बारह बारह हज़ार रुपये का जो देने का वायदा बीजेपी ने किया। अब जब कांग्रेस को लगा कि ये पलड़ा भारी हो रहा है, हम इससे कमजोर पड़ रहे हैं, और दिवाली के दिन भूपेश बघेल जी को आकर के कहना पड़ रहा है कि हम साल में पंद्रह हजार रुपए खाते में देंगे। मैं पूछना ये चाहता हूं कि क्या सत्ता में आने के लिए कुछ भी, कभी भी, कुछ भी वायदा कर देंगे?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं था। वो देखिए, वो मानसिकता था कि हमको देना था, हमको माताओं माता माता बहनों को देना था, तो हमको घोषणा पत्र पहले जारी करना पड़ा ना।
तो फिर आना चाहिए था ना घोषणा पत्र में।
हम लक्ष्मी पूजा के दिन दिए, जिस दिन लक्ष्मियों को दिया जाता है, ऐसे भी माता बहनों को लक्ष्मी का स्वरूप माना जाता है, इसलिए हमने लक्ष्मी पूजा के दिन ये घोषणा की।
आप माहिर हैं, बेहतरीन वक्ता, बेहतरीन वक्ता की तरह बहुत अच्छे तरीके से कन्वर्ट किया। चलिए कोई बात नहीं, देखना ये होगा, ये तो तीन दिसंबर को आपको भी रिजल्ट पता चलेगा किसके पक्ष में क्या आया। बहरहाल इंजानी के धरती में ये जो माहौल आप देख रहे हैं, ये बातचीत, ये पक्ष कांग्रेस के नेताओं से आप देख रहे हैं, ये कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स पर लिख करके बताइएगा जरूर। वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक करके आपके अपनों तक शेयर कर दीजिएगा। जी हाँ, चैनल में नए होंगे तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धीरे धीरे हमारा परिवार बढ़ता चला जा रहा है। और अब कैमरा पर्सन राम अवतार पटेल के साथ दिलेश देवांगन को दीजिए इजाजत।
सब हमारे आदमी हैं, इनका काम।
नमस्कार।